Hello Students, Good Morning आज हमें पेद नम्मर 158 निकालना है तो चलो उस पर देखते हैं Filling Ports Nassim and Abdul had to fill their pots each with water Nassim and Abdul क्या कर रहे देखो Water से क्या कर रहे? Port को fill कर रहे Both Ports were equally big and heavy वो दोनों के Ports कैसे देखो Big and heavy है So they want to the tap again and again Fill their oven bottles and pour water into the pot वो क्या कर रहें students? उनके जो Ports है वो कैसे है? बड़े and heavy है तो वो Bottle को बारी बारी से भरके Tap से अपने Null से भरके बारी बारी से ये स्पोर्ट में डालते हैं और उसको पुरा भर देते हैं यहाँ देख रहे हो students नसीम had to fill her bottle 16 times from to tap बट अब्दूल had to fill his bottle only 8 times यह नसीम है यह अब्दूल है तो नसीम कितनी टाइम? 16 times अपने नल से भरकर पोर्ट में डालती है और अब्दूल है वो 8 times 8 times अपनी बोटल में से नल से पानी भरकर अपने पोर्ट में डालता है तब fill up होता है What did नसीम go more time than अब्दूल? Why? Why did नसीम go more time than अब्दूल? Q students तो आप picture में ही देख रहे हो Q नसीम ज्यादा टाइम अब्दूल से ज्यादा टाइम उसने नल से पानी भरा तब उसका जो पोर्ट है वो क्या हो गया? बर गया तो उसकी बोटल देखो students जो अब्दूल की बोटल है वो बड़ी है और नसीम की बोटल छोटी है इसलिए वो 16 टाइम उसने नल से पानी भरा तब उसका पोर्ट फिल अब हुआ और जो अब्दूल है उसका एट टाइम बनने पर उसका जो पोर्ट है वो फिल हो गया हो गया? ओके नसीम बोटल केन होल्ड ब्लैंक ट्वाइस हाफ त्री टाइम उस मच वोटर उस अब्दूल बोटल तो आप देख रहे हो students यहां कि नसीम है वो 16 टाइम और अब्दूल है वो 8 टाइम देख रहे हो ना उससे क्या है नसीम की बोटल कितना पानी होल्ड कर रहे है हाफ अब्दूल से जो नसीम की बोटल है वो हाफ पानी होल्ड कर रहे है कितना पानी तो इस ब्लैंक में क्या हैगा? हाफ आएगा आप पिक्चर में भी देख सकते हो उससे half दीख रही है ये bottle तो नसीम bottle can hold half as much water as Abdul bottle Abdul की bottle से नसीम की जू bottle है वो half पानी hold कर रही है How many glasses? यहाँ आपको दो ports दिखाए रहे हैं दिखाए दे रहे हैं ये glass है A and B Port B holds 11 glass full of water जो port B है 11 glasses fill up करने से वो full हो जाता है यानि कि बर जाता है Port A holds twice a much water as port B ये जो port B है वो दो बार इसमें डालने पर port A बर जाता है दो बार port B एक बार और दुसरी बार डालने पर port A बर जाता है How many glasses of water are needed to fill port A तो students अगर हम glass से भरे पानी को Glass से water को इस port में डाले तो कितने glass होगे इसको इतने डालने में 11 glasses होए और ये इसे दुगना है ये दो डालने पर वो fill up होता है तो यहाँ 11 लगे तो 11 टूजा 22 कितने glasses लगेगे student 22 glasses कितने glasses लगेगे 22 glasses के आगे देखते हैं Filling Port Hall This is small town near Kohima There are some port hall in the road before the rain come तो Kohima के सामने उसके नज़्दी क्या था? Town था तो उसमें क्या हो गया था? उसमें क्या हो गया गत्ता student? Road में hole पड़ गए थे या देख रहे हो picture में आप और क्या हो रहा है था? Rain आने वाली थी Before the rain comes Rain आने वाली थी Children want to fill the holes with pebbles Children क्या चाहते थे students? कि जो holes पड़े है उसे pebbles थे क्या किया जाए? Fill किया जाए They bring pebbles in mug of the same size तो वो क्या करता है जो pebbles है? उसको mug में भरके Same size के mug में भरके वो क्या करते है? जो hole होते है उनको fill कर देते है क्यों? क्योंकि रहन आने वाली है देखो यह पिक्स्चर में तो hole A gates filled with 9 mugs of pebbles hole B gates filled with 18 mugs of pebbles hole C gates filled with 12 mugs of pebbles तो students यहाँ देख रहे है पिक्स्चर में देखने हैं से यह आपको समझ में आता है कि hole A में 9 mugs चाहिए hole B में 18 mugs चाहिए hole C में 12 mugs pebbles चाहिए तो चलो सबसे बड़ा यहाँ पिक्स्चर में यहाँ दिख रहा है तो यह वाला कौन सा होगा students? B होगा कौन सा होगा यह वाला hole? B होगा क्योंकि उसमें ज्यादा mugs pebbles चाहिए mugs of pebbles कितने? 18 चाहिए तो यह वाला B होगा हम गेस कर सकते हैं चलो 12 mugs of pebbles तो यह इससे थोड़ा छुटा है और यह उससे भी कम है तो यह कौन सा होगा? C होगा और यह वाला A होगा ओके? चलो और मार्क A, B, C on the right hole in the picture यह किया हमने विच इस द बिगेस्ट पोट होगा? चलो कौन सा है श्टूड़न्स याँ? बड़ा पोट होगा कौन सा है? तो B कौन सा है? होग B इप जग और यूज़ खोल A गेट फिल अब विद 5 जग हाउ मैनी जग जग्स और पोबेल्स आर नेड़ेट टू फिल होल B चलो श्टूड़न्स याँ देखो हमने यहां मॉग यूज़ किये है सब में किये है सेम साइज के तो पहले में A में 9 मॉग लगे B में 18 मॉग लगे तो यहां क्या कह रहा है कि मॉग की जगा हम जग्स यूज़ करें और जो होल A है उसे फिल अब करने में 5 जग लगे तो होल B को फिल अब करने में कितने जग्स लगेगे स्टूड़न्स तो चलो यहां देखो यहां 9 मॉग लगे थे और यहां 18 मॉग लगे थे यहां कितने है 9 मॉग और यहां 18 मॉग से उसे डबल लगे तो वही मॉग्स ओ पेबल्स को हम जग्स ओ पेबल्स में फिल अब करें तो यहां 5 हुए ओके तो यहां कितने होगे students 10 होगे कितने jugs होगे 10 होगे देखो या 9 to the 18 तो B में 18 हुए थे उसे double हुए थे तो अगर हम वही payballs को jug में fill up करे तो 5 हुए या तो 5 to the 10 हुआ तो यहां answer क्या आएगा students 10 jug कितने jugs होगे students 10 jugs तो students यहां हमारा ये chapter finish होता है वर्क बुक में आपको fill up कर देना है और जब भी मैं PDF बेजो तब आपको check कर लेना है Thank you